नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर और मैं sampat लीडर आप सभी को राजस्थान computer anudeshak bharti की तैयारी करवा रहा हूं, जिसके अंदर हम जो है अभी c programming की कक्षाओं के बारे में जो है यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। और आज की अपनी जो क्लास होने वाली वो है सी के अंदर फंक्शंस क्या होते हैं, फंक्शंस कितने प्रकार के होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं, तो उनके बारे में कंप्लीट जो डिटेल है इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। ध्यान रखिए कि अभी हम c language की थ्योरी क्लासेस सारी डिस्कस कर रहे हैं। आपके लिए एक बड़ी मैराथन क्लास लाएगी जिस लाई ली जाएगी, जिसके अंदर आपके लिए प्रैक्टिकल विद सारा कंप्लीट जो है c programming एक ही वीडियो के अंदर आपको वापस पढ़ाया जाएगा प्रैक्टिकल विद। अभी हम सारे थ्योरी कॉन्सेप्ट जो है क्लियर कर रहे हैं, इसलिए कोई भी साथी ऐसा मान के ना चले कि भाई हमें थ्योरी के साथ नहीं समझाए गए हैं, आपको थ्योरी के और मतलब प्रैक्टिकल के साथ नहीं समझे गए हैं। तो आपको जो आगामी एक बड़ी मैराथन क्लास आएगी उसके अंदर आपको प्रैक्टिकल विद सारा कॉन्सेप्ट समझाया जाएगा। तो साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि तो आज पहली बार हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं तो इस चैनल को Subscribe करके हमारे साथ सदस्यता ले लें। उसके बाद आप इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। तो देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं आज c language के अंदर फंक्शंस क्या होते हैं। इससे पहले के चैप्टर में हमने एरे के बारे में देखा था, अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा, वीडियो चैनल के ऊपर उपलब्ध है। आगे देखिए, आज हम देखते हैं c programming के अंदर फंक्शंस क्या होते हैं उसके बारे में, ठीक है ना। फंक्शंस के बारे में डिस्कस करते हैं भाई। तो देखिए, किसी बड़े प्रोग्राम पर काम करते वक्त बहुत बार ऐसा होता है कि उस प्रोग्राम में कुछ टास्क का, कुछ लाइंस का कोड जो है एक से ज्यादा बार रिपीट करना होता है। मींस कि कई बार होता है कि जैसे ये मान लो कि एक ब्लॉक है, ये ये लाइंस का ब्लॉक है, मान लो हमें कुछ काम होता है तो बार बार इस सारे लाइंस को बार बार लिखना पड़ता है, बार बार लिखना पड़ता है, बार बार लिखना पड़ता है। तो इससे क्या है, एक तो हमारा जो टाइम हो रहा है वो हो रहा है वेस्ट, और दूसरा क्या होता है कि अपन को ये लाइन जो है बार बार कोड जो है वो लिखना पड़ेगा, इससे प्रोग्राम जो होगा वो ज्यादा लेंथी हो जाएगा, यानी प्रोग्राम जो होगा वो बड़ा हो जाएगा। अब उसमें क्या होता है कि बड़ा होने के कारण क्या होता है कि जब भी अगर उसके अंदर को एरर आ जाती है तो उसको सॉल्व करने में भी अपन को प्रॉब्लम आती है, क्योंकि जितना बड़ा कोड उसके अंदर एरर को ढूंढने में भी अपन को प्रॉब्लम होती है। तो इन सभी का एक ही उपाय है फंक्शन। देखिए, इस रिपीटेशन की वजह से हमारे प्रोग्राम कोड की लेंथ फालतू में बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और इसकी वजह से प्रोग्राम की रीडएबिलिटी, परफॉर्मेंस और मेंटेनेंस पर बहुत असर, बुरा असर पड़ता है। मींस ये जितनी ज्यादा लाइंस होगी प्रोग्राम के अंदर तो उनका वापस रीडएबिलिटी यानी उनको पढ़ने में भी टाइम लगेगा, उनका मेंटेनेंस जो है या उसके अंदर एरर आ गया तो वो भी अपन को बहुत ही ज्यादा महंगा पड़ेगा।
इस प्रॉब्लम से बचने के लिए c programming में फंक्शन का कॉन्सेप्ट दिया गया है। कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में फंक्शन को मेथड भी कहा जाता है, जैसा कि मैंने आपको कुछ वीडियोस पहले भी बताया था कि सी लैंग्वेज के अंदर जो फंक्शंस होता है उसको हम कई जगह जो है मेथड के नाम से भी जानते हैं, या अन्य प्रोग्रामिंग में जो हम मेथड के रूप में भी इसको जानते हैं। ठीक है, ऐसी बहुत सारी हम आगे प्रोग्रामिंग पढ़ेंगे जहां पर हम फंक्शन को मेथड के रूप में जानेंगे। देखिए यहाँ पर फंक्शन में हम किसी स्पेसिफिक टास्क के लिए कोड किए गए स्टेटमेंट यानी लाइन ऑफ कोड को एक नेम के साथ एक ब्लॉक में ग्रुप कर देते हैं। मान लीजिए ये इस एक नाम का ब्लॉक है, इसके अंदर हम क्या कर देंगे, उस स्टेटमेंट को लिख देंगे। अब जब भी हम इनका यूज लेना हो अपन को, तो इस नाम को अपन क्या कर देंगे, बार बार कॉल कर देंगे या उसको वापस रिपीट कर देंगे। अन्य शब्दों में अगर समझा जाए तो फंक्शन एक ऐसा ब्लॉक ऑफ कोड होता है जिसकी हेल्प से हम अपने प्रोग्राम में किसी स्पेसिफिक टास्क को जो है परफॉर्म करता है। यानी जो भी आपके स्पेसिफिक टास्क हैं उसको बार बार हम क्या कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। इतना सारा कोड लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उस ब्लॉक ऑफ कोड जो है वो ब्लॉक का जो नेम रखा है वो ब्लॉक आप वापस लिख दीजिए, जिसको हम फंक्शन के नाम से जानते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको यहां तक का अच्छे से समझ में आया होगा कि फंक्शन क्या होते हैं। फंक्शन जो होते हैं अपन के प्रोग्राम के अंदर बार बार जो रिपीटेशन होता है कोड लिखने का उसको कम करता है और समय भी बचाता है और रीडेबिलिटी और मेंटेनेंस को भी अपन के लिए आसान बना देता है। अब अगर हम देखें तो c programming में फंक्शन के दो प्रकार होते हैं। कौन कौन से? एक होता है लाइब्रेरी फंक्शन जो पहले से इनबिल्ट है, जो पहले से इसके अंदर डिफाइन है। दूसरा होता है यूजर डिफाइंड फंक्शन, यानी लाइब्रेरी फंक्शन के अंदर जो पहले से कुछ फंक्शंस हो रखे हैं वे लाइब्रेरी में आएंगे, और यूजर डिफाइंड यानी यूजर अपने अनुसार भी बना सकता है। अब बात करते हैं सबसे पहले हम लाइब्रेरी फंक्शंस के बारे में। तो देखिए स्टैंडर्ड लाइब्रेरी फंक्शन को हम बिल्ट इन फंक्शन भी कहते हैं। यानी आप सबसे पहले तो ये पॉइंट जान लीजिए कि लाइब्रेरी फंक्शन जो होते हैं वो पहले से c language के अंदर डिफाइन है, जिसके लिए आपको अलग अलग प्रकार के हेडर फाइल को यूज करना पड़ेगा। अगर एक सिंपल सा एग्जांपल आपके सामने रखूं तो आप अपने प्रोग्राम में कोई इनपुट या आउटपुट करना चाहते हैं किसी कोड को या किसी स्टेटमेंट को, तो उसके लिए आप मान लीजिए कि S T D, S T D I O, ठीक है, S T D I O header file को इंक्लूड करेंगे तो इस लाइब्रेरी के अंदर यहां पर आपके पास जो है स्कैन एफ और प्रिंट एफ फंक्शन होते हैं। तो ये फंक्शन किसके अंदर आए भाई, इस लाइब्रेरी के अंदर आए। तो ये चीज आपके लिए यहां पर मैटर करती है कि आपको यहां पर यह भी ध्यान होना चाहिए कि कौन सा फंक्शन किस लाइब्रेरी के अंदर आता है। जैसे बहुत बार ये एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, एग्जैक्ट आप देख सकते हैं कहीं पर भी जाके विजिट करके कि प्रिंट एफ और स्कैन एफ फंक्शन जो होते हैं वो किस हेडर फाइल के अंतर्गत आते हैं। तो ये ऐसे क्वेश्चन बहुत बार देखने को मिलते हैं, तो आपको पता होना चाहिए ये एसटीडी के अंदर आता है, math regarding math dot H के अंदर आएंगे, graphic regarding graphic dot H, graphic dot H के अंदर आएंगे। तो ऐसे बहुत सारे आगे फंक्शंस आएंगे। अब मैं आपको एक एक करके जैसे अपन को एडवांस का अगर पढ़ने का मौका मिलता है तो वहां पर भी हम जरूर देखेंगे।
दूसरा फंक्शन का जो टाइप होता है वो होता है user defined function. User defined function का सिंपल सा है कि अगर यूजर कोई अपनी आवश्यकता के अनुसार या आवश्यकता को पूरा करने के लिए स्टेटमेंट रिपीटेशन को रोकने के लिए अपने खुद के फंक्शन को बनाता है तो उसे अपन क्या कहते हैं, यूजर डिफाइंड फंक्शन। मान लीजिए कि मेरे पास कोई एक कोड है, उसको बार बार रिपीट करना होता है, यानी प्रोग्राम में बार बार मेरे को क्या होता है, थोड़ी हर थोड़ी देर बाद मुझे जो है दो वेरिएबल्स को आपस में जोड़ना होता है। तो इसके लिए मैं बार बार ये पांच लाइन का कोड नहीं लिखूंगा, मैं क्या करूंगा, इसको एक ऐड नाम से फंक्शन से डिफाइन कर सकता हूं, या कोई भी जो आपको अच्छा लगे उस नाम से मैं बना सकता हूं, टोटल नाम से या जो भी। तो इसको मेरे को जब भी यूज करना पड़ेगा जोड़ने का, तो मैं सिर्फ इस फंक्शन को लिख दूंगा वहां पर, तो सारा काम हो जाएगा। तो ये मैं अपनी आवश्यकता के लिए बना रहा हूं, ठीक है ना, आप समझ रहे हैं यहाँ पर मैं ये अपनी आवश्यकता के लिए बना रहा हूं, तो ये यूजर डिफाइंड फंक्शन कहलाएंगे। तो वह फंक्शन जिनको यूजर अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बनाते हैं और कोड का रिपीटेशन बार बार जो होता है उसको रोकने के लिए बनाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, यूजर डिफाइंड फंक्शन कहते हैं। ये थे फंक्शन के दो टाइप्स। आगे हम देखते हैं फंक्शन डिक्लेरेशन। उससे पहले एक छोटा सा विनम्र अनुरोध है आप सभी से कि अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज सभी पहले वीडियो को लाइक कर दें। चलिए अब आगे की कड़ी के अंदर हम देखते हैं फंक्शन डिक्लेरेशन क्या होता है। देखिए जिस प्रकार एरे डिक्लेरेशन था, वेरिएबल डिक्लेरेशन था, उसी प्रकार फंक्शन डिक्लेरेशन भी होता है। मींस जो कॉन्सेप्ट का डेफिनेशन है वो सेम है कि आप किसी वेरिएबल को बनाते हैं तो वो वेरिएबल डिक्लेरेशन है। जैसे आपने लिखा इंटीजर, मान लो इंटीजर ए, तो ये ए जो है वो वेरिएबल है, ये आपने बनाया है, अभी इसके अंदर मान नहीं दिया है, तो इसका जो मैंने ये डिफाइन किया इसको हम डिक्लेरेशन के रूप में जानते हैं। देखिए सी वेरिएबल की तरह ही फंक्शन को भी यूज करने के लिए पहले डिक्लेयर करना जरूरी होता है। फंक्शन डिक्लेरेशन को हम फंक्शन प्रोटोटाइप या फंक्शन सिग्नेचर भी कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन आई है इस बार कि फंक्शन डिक्लेरेशन जो होता है उसको हम फंक्शन प्रोटोटाइप या फंक्शन सिग्नेचर के नाम से भी जानते हैं। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है स्पेशली कि फंक्शन प्रोटोटाइप, फंक्शन सिग्नेचर या फंक्शन डिक्लेरेशन, ये तीनों एक ही प्रकार की टर्म्स हैं, ठीक है ना। फंक्शन डिक्लेरेशन से कंपाइलर को फंक्शन का नेम, पैरामीटर्स और रिटर्न टाइप के बारे में जानकारी मिलती है। यानी जब आप फंक्शन को डिक्लेयर करते हैं तो आप बताते हैं कि भाई इसका रिटर्न टाइप क्या होगा, ठीक है, इस फंक्शन का नेम क्या होगा, ठीक है। तो ये सारा इसके अंदर आ जाता है कि भाई आप कंपाइलर को ये बता रहे हैं कि मैं इस प्रकार का फंक्शन बना रहा हूं जिसका नेम ये होगा, पैरामीटर इसके अंदर ये होंगे और इसका रिटर्न टाइप ये होगा। अब देखिए इसका एक सिंटैक्स देखते हैं हम यहाँ पर। तो सिंटैक्स किस प्रकार का है, रिटर्न टाइप लिखेंगे सबसे पहले, उसके बाद लिखेंगे हम फंक्शन का नेम और यहाँ पर लिख देंगे हम फंक्शन का, फंक्शन के अंदर जो भी हम पैरामीटर पास करना चाहते हैं वे पैरामीटर्स। आगे की कड़ी के अंदर हम देखते हैं फंक्शन कॉलिंग क्या होता है। फंक्शन अब डिक्लेयर हो चुका है तो अभी हम उसको क्या करेंगे, कॉल करेंगे कुछ ना कुछ काम करवाने के लिए।
जैसे ही हम अपने प्रोग्राम में किसी फ़ंक्शन को कॉल करते हैं तो प्रोग्राम का कंट्रोल फ़ंक्शन कॉलिंग वाली जगह से फ़ंक्शन डेफिनेशन पर ट्रांसफ़र हो जाता है। जहाँ से आप अभी उपस्थित हो और वहाँ पर अगर आपने फ़ंक्शन को कॉल किया है तो वहाँ से सीधा वो जो वहाँ पर डिफाइन किया गया है, वहाँ पर वो चला जाएगा। इसके बाद जब वो फ़ंक्शन पूरी तरीके से एग्जीक्यूट हो जाएगा, तब दोबारा से फ़ंक्शन का कंट्रोल फ़ंक्शन डेफिनेशन से फ़ंक्शन कॉलिंग वाली जगह पर आ जाएगा। मान लो कि मैंने यहाँ पर इसको कॉल किया तो यहाँ आया, अब इसका जो भी काम था वो हुआ तो उसके बाद वापस ये इसके नेक्स्ट वाली लाइन पर आ जाएगा। अभी मैं आपको बताऊँगा इसके अंदर, ठीक है ना? और उसके बाद जो स्टेटमेंट होता है वो उसको एग्जीक्यूट करेगा। तो c programming में फ़ंक्शन को कॉल करने के दो तरीके होते हैं, एक होता है कॉल बाय वैल्यू यानी वैल्यू के थ्रू उसको कॉल करना, एक होता है कॉल बाय रेफरेंस जिसके अंदर आपको पॉइंटर का नॉलेज होना ज़रूरी है, जिसकी क्लास हमारी आगामी क्लासों के अंदर आपको दिखाई जाएगी। रेफरेंस के लिए आपको पॉइंटर का हेल्प लेना पड़ेगा। तो दो तरीके फ़ंक्शन को कॉल करने के, ध्यान रखिएगा एमसीक्यू के अंदर आपको पूछ लिया जाए एग्ज़ाम में कॉल बाय रेफरेंस और कॉल बाय वैल्यू अब देखिए एक फ़ंक्शन कॉलिंग का सिंपल सा एग्जांपल है जिसको आप देखें अभी। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ hash include stdio dot h एक मैं फ़ंक्शन बना रहा हूँ वॉइड प्रकार का, जिसका नेम है माई फ़ंक्शन ठीक है माई फन नाम से बना रहा हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पर एक इंटीजर मेन का स्टैंडर्ड फ़ंक्शन बना रहा हूँ, जिसके अंदर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर print f hello I am main function. मैं आपको इसको डिफरेंस करने के लिए बता रहा हूँ कि जब देखिए यहाँ पर अब मैंने ये स्टेटमेंट पहले प्रिंट किया तो ये स्टेटमेंट पहले प्रिंट हो जाएगा, उसके बाद दूसरी लाइन पर आएगा स्टेटमेंट पर, तो यहाँ पर ये कॉल कर रहा है माई फ़ंक्शन को, ठीक है, माई फ़ंक्शन को ये कॉल कर रहा है। अब माई फ़ंक्शन के अंदर जाएगा तो ये डिक्लेयर तो है, लेकिन इसके अंदर क्या होना चाहिए, देखो यहाँ पर ये माई फ़ंक्शन यहाँ पर आ देखो वॉइड माई फंक्शन, ये यहाँ से ये माई फ़ंक्शन के ऊपर जाएगा। इसके अंदर कौन सा स्टेटमेंट है, print f hello I am my function, ठीक है ना, माई फन फ़ंक्शन। तो ये इसके बाद देखो ये छपेगा ना ये, इसके बाद ये दूसरा लाइन ये छपेगा hello I am my function. फिर इसके बाद ये वापस इसका काम हो गया, यहाँ पर ये खत्म हो गया, तो ये वापस यहाँ पर इसकी जगह पर आ जाएगा। और इसके बाद नेक्स्ट जो स्टेटमेंट है hello I am back to main function, यानी इस मेन फ़ंक्शन के अंदर आ चुका है। तो ये आउटपुट आपको कुछ इस प्रकार से देखना पड़े, पड़े देखने को मिलेगा, hello I am main function, hello I am my function, ठीक है ना, ये अभी आपने माई फन फ़ंक्शन बनाया था, ये आ गया। तीसरा उसके बाद बैक टू मेन फ़ंक्शन इसके ऊपर आ चुका है। तो ये इस प्रकार से कुछ फ़ंक्शन कॉलिंग काम करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हम देखते हैं रिकर्जन क्या होता है। रिकर्जन के बारे में देखते हैं। अधिकांशतः हम फ़ंक्शन में फ़ंक्शन में से दूसरे फ़ंक्शन को कॉल तो करते ही, ये चीज तो अपन को देखा ही है, लेकिन जब आप किसी फ़ंक्शन में से उसी फ़ंक्शन को कॉल करते हैं तो उसको हम रिकर्जन कहते हैं, ठीक है, या उस फ़ंक्शन को हम जो है रिकर्सिव फ़ंक्शन भी कहते हैं। अगर आपको सिंपल सी लैंग्वेज में समझाई जाए तो ये होगा कि एक फ़ंक्शन जब अपने आप को खुद को बार बार कॉल करता है, देखिए रिकर्जन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें एक फ़ंक्शन अपने आप को बार बार कॉल करता है, अपने आप को जो वापस दोहराता रहता है, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं भाई, रिकर्जन कहते हैं। और अगर वो फ़ंक्शन है तो उसको क्या कहेंगे हम, रिकर्सिव फ़ंक्शन के नाम से जानेंगे। तो यहां पर आपको समझ में आ चुका होगा रिकर्सिव फ़ंक्शन क्या होता है।
अब देखिएगा यहाँ पर c language recursion recursion function support करती है, परंतु इसका प्रयोग करने के दौरान प्रोग्रामर को फंक्शन में एग्जिट कंडीशन को भी देना जरूरी होगा, नहीं तो वो क्या हो जाएगा, इन्फिनाइट लूप में कन्वर्ट हो जाएगा और बार बार चलता रहेगा, चलता रहेगा, अनंत तक चलता रहेगा, क्योंकि हमने उसके अंदर जो कंडीशन है वो एग्जिट वो उसमें नहीं दिया है, इसलिए वो इन्फिनाइट लूप में कन्वर्ट हो चुका है, वो बार बार उसको चलाता रहेगा। अब बात करते हैं कि रिकर्जन तो आपने समझ लिया कि कोई फंक्शन अपने आप को बार बार कॉल करता है, लेकिन इसके टाइप्स कितने होते हैं। तो रिकर्जन के आपके बेसिकली चार टाइप्स होते हैं। कौन कौन से? पहला होता है टेल रिकर्जन। तो टेल रिकर्जन क्या होता है, यदि एक रिकर्सिव फंक्शन खुद को कॉल करता है और यह रिकर्सिव कॉल फंक्शन का अंतिम स्टेटमेंट है। जैसे कोई फंक्शन है और उसके अंदर जैसे ये फंक्शन मान लिया कि ये यहाँ पर ये फंक्शन है, ठीक है, ये मान ये नहीं है, ये कोई फंक्शन है, यहाँ पर आपको मान के चलिए, जैसे मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, यहाँ पर मान लीजिए कि यहाँ पर आपने फंक्शन लिखा, इसके अंदर आपने जो भी स्टेटमेंट लिखे हैं और ये यहाँ पर मान लो कि ये अंतिम फंक्शन है यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए अंतिम स्टेटमेंट है तो इसे टेल रिकर्जन के रूप में जानेंगे। ये जो है वापस अंतिम जो रिकर्जन होगा इसको हम क्या कहेंगे, टेल रिकर्जन के रूप में जानेंगे। इस रिकर्सिव कॉल के बाद फंक्शन कुछ भी परफॉर्म नहीं करता, क्योंकि यहाँ पर तो ये अनंत हो चुका है, मतलब यहाँ पर इसका अंत हो चुका है, खत्म हो चुका है। दूसरा होता है सिंगल रिकर्जन। तो इसके इस प्रकार के रिकर्जन के अंदर क्या होता है, केवल एक रिकर्सिव कॉल ही होती है, और अगर मल्टीपल होगी तो क्या होगी, एक से अधिक रिकर्सिव कॉल होगी, यानी एक से अधिक वो रिकर्सिव कॉल वहां पर दोहराई जाएगी। और लास्ट आपका फोर्थ होता है इनडायरेक्ट रिकर्जन। तो इनडायरेक्ट रिकर्जन क्या होता है, यह रिकर्जन तब घटित होता है जब एक फंक्शन दूसरे फंक्शन को कॉल करता है। जैसे ये फंक्शन है, ये यहां से दूसरे फंक्शन को क्या कर रहा है, कॉल कर रहा है, तो इसको हम क्या कहेंगे, इनडायरेक्ट रिकर्जन कहते हैं, ठीक है ना, जिसके कारण ओरिजिनल फंक्शन को कॉल करना पड़ता है, क्योंकि ये भाई एक फंक्शन से दूसरे पर जा रहा है तो यहां पर तो ये ओरिजिनल को ही बुलाएगा, ठीक है ना, नहीं तो क्या होगा, डुप्लीकेट कॉल को वही वापस दोहराता रहता है अन्य जो रिकर्जन होते हैं। अब रिकर्जन का यहाँ पर आप सिंटैक्स देखिए किस प्रकार का होता है। तो रिकर्जन का सिंटैक्स होता है वॉइड रिकर्स, ठीक है ना, और यहाँ पर नाम से एक मैं बनाता हूँ यहाँ पर एक फंक्शन। अब इसके अंदर देखो यहाँ पर मेरा जो भी रिकर्स है वो मैं यहाँ पर इसके अंदर लिख दूंगा, उसके बाद मेरा जो भी मेन फंक्शन है वो लिखिए और उसके अंदर आप रिकर्स को कॉल कर दीजिए। ये किसका सिंपल सा सिंटैक्स होता है। तो ये थी साथियों हमारी आज की एक सिंपल सी क्लास जिसके अंदर हमने फंक्शन के बारे में पढ़ा है। यह क्लास आप सभी को कैसी लगी है, आप सभी इसकी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। एक बार फटाफट इसका वापस रिवीजन देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने देखा था फंक्शन क्या होता है। तो फंक्शन सिंपल सा क्या होता है कि फंक्शन हमारे प्रोग्राम में किसी भी कोड की वापस जो बार बार दोहरा होता है उसको रोकने के लिए क्या करते कर दिया जाता है, एक मेथड होता है जिसके अंदर हम एक ब्लॉक बनाएंगे और उस ब्लॉक के अंदर जो भी हम लिखेंगे तो उस ब्लॉक को बार बार लिखने की जरूरत नहीं रहेगी, सिर्फ इस फंक्शन को वापस लिखा और वो सारा सारा कोड वहां पर भी कॉल हो जाएगा। तो इसके लिए हम फंक्शन को बनाते हैं जिससे अपन की रीडेबिलिटी और वहां पर मेंटेनेंस का जो परफॉर्मेंस होता है वो भी अच्छा हो जाता है फंक्शन की मदद से।
इसके बाद हमने देखा था फ़ंक्शन के दो प्रकार, यूजर डिफाइंड और लाइब्रेरी फ़ंक्शन। लाइब्रेरी फ़ंक्शन क्या होते हैं? जो पहले से c लैंग्वेज में बनाए हुए हैं या जिनका अर्थ पहले से c लैंग्वेज के अंदर पता है, और ऐसे फ़ंक्शन जो यूज़र अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए बनाते हैं उसको यूज़र डिफाइंड फ़ंक्शन कहते हैं। उसके बाद हमने देखा था यहाँ पर फ़ंक्शन का डिक्लेरेशन क्या होता है, तो फ़ंक्शन डिक्लेरेशन को आप फ़ंक्शन प्रोटोटाइप या फ़ंक्शन सिग्नेचर भी कहते हैं, जिसके अंदर आप सिंपल सा जैसे वेरिएबल क्रिएट करते हैं वैसे फ़ंक्शन बताते हैं। अब जैसे आप फ़ंक्शन बनाते हैं तो वो पैरामीटर को क्या क्या बताता है, फ़ंक्शन का नेम, पैरामीटर और रिटर्न टाइप के बारे में जानकारी देता है फ़ंक्शन डिक्लेरेशन। उसके बाद फ़ंक्शन का कॉलिंग होता है, तो फ़ंक्शन को डिक्लेयर कर देता, अब उसको कॉल तो करना पड़ेगा। <clears throat> तो कॉल करने के लिए आपके पास दो मेथड होते हैं, एक तो कॉल बाय वैल्यू और कॉल बाय रेफरेंस। तो कॉल बाय रेफरेंस जो है आने वाली वीडियोस के अंदर हम वापस भी पढ़ने वाले हैं, और वैल्यू के अंदर क्या होता है कि जो फ़ंक्शन आपने पैरामीटर ऊपर नहीं दिए वापस हम यहाँ पर उसके अंदर जो है वैल्यू देकर उसको दे देंगे। ये आने वाली हमारी प्रैक्टिकल की क्लासेस के अंदर मैं आपको प्रैक्टिकल भी बता दूँगा। उसके बाद हमने देखा था एक सिंपल सा प्रोग्राम जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि देखिए यहाँ पर मैं वॉइड माई फ़ंक्शन को ये इसके इन दोनों स्टेटमेंट के बीच में यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर देखिए बीच में ये माई फ़ंक्शन का जो ये कोड था वो वहाँ पर छप चुका है। ठीक है, तो ये फ़ंक्शन का यूज़ इस प्रकार से कर सकते हैं। फिर हमने देखा था कि रिकर्जन क्या होता है। रिकर्जन का मतलब होता है जब कोई फ़ंक्शन अपने आप को बार बार कॉल करता है खुद को, तो उसको हम क्या कहते हैं, रिकर्सिव कॉल के नाम से भी जानते हैं, या उस फ़ंक्शन को रिकर्सिव फ़ंक्शन के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद हमने देखा था रिकर्जन के टाइप, रिकर्जन के चार टाइप्स होते हैं, tail recursion, single recursion, multiple recursion और इनडायरेक्ट रिकर्जन। टेल रिकर्जन में क्या होता है कि जो फ़ंक्शन आपने बना रखा है तो उसके अंदर क्या होता है, ये सबसे अंतिम क्षण वाला अगर ये स्टेटमेंट है तो उसको हम क्या कहेंगे, टेल रिकर्जन। सिंगल के अंदर क्या होता है, ये रिकर्जन जो होता है वो एक बार ही दोहराया जाता है, जबकि मल्टी के अंदर, मल्टीपल के अंदर क्या होता है, ये एक से अधिक बार इसको दोहराया जा सकता है। इनडायरेक्ट के अंदर क्या होता है कि ये फ़ंक्शन किसी अन्य फ़ंक्शन को कॉल करता है तो वो आपका इनडायरेक्ट रिकर्जन कहलाता है। उसके बाद मैंने आपका एक सिंटेक्स भी बताया था कि यहाँ पर ये पहले आप रिकर्जन जो है आपका डिफाइन कर दीजिए, फिर इसको आप मेन फ़ंक्शन के अंदर कहीं पर भी इसको वापस कॉल कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल सा मेथड था जिसको हमने आज फ़ंक्शन के दौरान पढ़ा है। और ये आज की क्लास आप सभी को कैसी लगी है जल्दी से पहले अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में दे दें। और इसी प्रकार की डेली क्लास ज्वाइन करने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें और आगे की आगामी प्रैक्टिकल क्लास यानी मैराथन क्लास के लिए भी तैयार रहिए साथियों। इसी प्रकार पढ़ते रहिए, मस्त रहिए और ट्विटर के ऊपर अपना जो वॉर है उसको भी आप प्लीज़ ज़रूर जारी रखें, जिससे अपनी भर्ती समय पर आ सकें और आप भी उसको समय पर उसके एग्जाम की तैयारी कर सकें। इसी के साथ मैं संपत लीड आप सभी से अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।